sarada knitting चैनल में आप सभी का स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, ये देखिए कितनी सुंदर ये बुनाई है और बनाने में बहुत आसान है। इसको आप इस तरह से, जैसे ये बूटा बूटा एक एक डाला है, इस तरह से भी डाल सकते हैं, और या आप इसको एक लंबी लाइन में डालना चाहें तो उस तरह से भी डाल सकते हैं। बनाने में बहुत आसान है और हर कोई इसको बना सकता है, मुश्किल बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर ये gents स्वेटर में डाली है, आप इसको लेडीज़ स्वेटर, टोपी, किसी भी चीज़ में डाल सकते हैं। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। ये डिज़ाइन बारह फंदों का, ट्वेल्व stitches का है। चार फंदों से शुरू किया जाता है, four stitches से शुरू किया जाता है, चार, आठ, बारह, फिर आठ और चार, इस तरह से ये घटना बढ़ना इसका होता है। एक डिज़ाइन और दूसरे डिज़ाइन के बीच में यहाँ पर जो ये रखे गए हैं फंदे, सोलह फंदे रखे हैं हमने, आप जैसा भी चाहें वैसे आप रख सकते हैं। तो ये एक बार डिज़ाइन पड़ता है, फिर अगली बार जब यहाँ पर डिज़ाइन ख़त्म हो रहा है वहीं पर बीच में दूसरा डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो इस तरह से ये चलता जाता है और ये बहुत सुंदर इस तरह की लाइनें बन जाती हैं अपने आप। एक तो ये तरीका हुआ। अब दूसरा तरीका है कि अगर आप लंबाई में डालना चाहते हैं, जैसे अक्सर पड़ता है कि ये मुड्ढे की लाइन पे हम दो डाल लेते हैं, सेंटर में हम एक डाल लेते हैं, तो अगर आप इस तरह से लंबाई में डालना चाहते हैं तो आप वो भी डाल सकते हैं, इसमें भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो अब हम शुरू करते हैं आज का वीडियो बुनाई। ये यहाँ से हम रो वन, जो हमारे ये साइड्स के फंदे हैं मैं इनको नहीं बताऊंगी, ये उल्टे ही बुने जाएंगे। आपके जितने भी फंदे हैं वो आप उल्टे बुन लेंगे।
और हमें जहां बुनाई डालनी है हम वहां पर पहुंचेंगे चार फंदों पर, जहां से हमें बुनाई शुरू करनी है।
चार फंदों से डिज़ाइन शुरू होगा, बीच के चार फंदे। दूसरे वाले फंदे को हम पहले बुनेंगे, उतारेंगे नहीं, फिर पहले वाले फंदे को बुनेंगे और उतार देंगे। इस तरह से हमने दो फंदों को बुना। अब जो बाकी दूसरे दो फंदे हैं उसमें दूसरे फंदे को पीछे से बैक साइड से सीधा बुना, फिर पहले फंदे को आगे से सीधा बुना। ये हमारी रो वन हुई four stitches की, चार फंदों की ये हमारी बात है पहली सिलाई में।
रो टू दूसरी सिलाई सारी उल्टी बुनी जाएगी। जितनी भी जो दो चार छः समान गिनती वाली जो सलाइयाँ हैं वो सब उल्टी ही बुनी जाएंगी, इसलिए ये डिज़ाइन बहुत आसान हो जाता है कि आधी सलाइयाँ हमको उल्टा उल्टा बुनना है, उसमें हमें कुछ डिज़ाइन का काम नहीं करना है। थर्ड रो तीसरी सिलाई, हम बीच के चार फंदों तक पहुंचते हैं। ये जो हमारे चार फंदे हैं इनको हमें सीधा बुनना है। साइड के फंदे हमने उल्टे बुन लिए हैं और ये बुनाई वाले चार फंदों को हम सीधा बुन रहे हैं और साइड के फिर फंदे हमारे उल्टे बुने जाएंगे। तीसरी सिलाई। फोर्थ रो चौथी सिलाई हमारी दूसरी सिलाई के जैसे है, सेकंड रो की तरह पूरी उल्टी बुनी जाएगी। फिफ्थ रो पांचवी सिलाई, जो हमारे बीच के चार फंदे हैं अब हमको वो आठ करने हैं। आठ फंदों में हमें डिज़ाइन डालना है। तो ये बीच के चार फंदों के दो फंदे हम राइट साइड वाले उठाने हैं और दो हमको लेफ्ट साइड के। इस तरह से हम चार के आठ फंदे करके उसमें अब हम डिज़ाइन डालेंगे। तो ये पहले ये वाले जो फंदे हैं इसमें सेकंड फंदे में हमने सिलाई डाली, सीधा बुना, फिर फर्स्ट पहले फंदे में सिलाई डाली, सीधा बुना, दोनों को उतार दिया। अब ये वाले जो दो फंदे हैं इनमें से दूसरा वाला जो है उसमें पीछे से सिलाई डाली, नहीं उतारा, फिर पहले वाले में आगे से सिलाई डाली, उतार दिया। तो इस तरह से ये चार फंदों में हमने जो काम किया है वही काम हमको अगले चार फंदों में करना है। दूसरे फंदे में सिलाई डाली, बुना सीधा, पहले में सिलाई डाली, बुना सीधा, उतार दिया और फिर दूसरे फंदे में पीछे से डाली और फिर पहले फंदे में आगे से डाली, सीधा बुनते हुए और उतार दिया। इस तरह से आठ, एट स्टिचेस में हमने ये बुनाई का काम किया है। बाकी साइड के फंदे हम उल्टे बुन रहे हैं। ये हमारी फिफ्थ रो पूरी हो गई है। अब इसके बाद जो सिक्स्थ रो है सारी उल्टी सिलाइयों के जैसी वो पूरी उल्टी बुनी जाएगी। सेवेंथ रो सातवीं सिलाई पर हम आ गए हैं। देखिए ये डिज़ाइन है बहुत सुंदर और बहुत ही आसान है बनाने में, इसलिए आप ट्राई ज़रूर करिएगा। सेवेंथ रो सातवीं सिलाई, जो साइड के फंदे हैं ये हम उल्टे बुन रहे हैं और जो हमारे आठ फंदे एट स्टिचेस जो हमने बुनाई में लिए थे उनको हमें सीधा बुनना है। वो दिखाई दे जाते हैं, उसमें कोई मुश्किल नहीं आती है। ये हमने आठ फंदों को सीधा बुन लिया। देखिए ये आठ फंदे सीधे हो गए हैं। अब उसके बाद जो हमारे साइड के फंदे हैं उनको हम पूरा उल्टा बुन लेंगे।
एट्थ रो आठवीं सिलाई पूरी उल्टी बुन रहे हैं। वीडियो अंत तक देखिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक का बटन भी दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। नाइन्थ रो नवीं सिलाई। अब इसमें जो हमने पहली हमारे चार फंदे थे, फिर हमने आठ फंदे करे, इस बार चार फंदे और जोड़े जाएंगे उस बुनाई में, दो राइट साइड में और दो लेफ्ट साइड में। तो ये राइट साइड में दो फंदे और लेने हैं, लेफ्ट साइड में दो फंदे और लेने हैं। तो उसी तरह से ये हम बुनेंगे। ये पहले फंदे को हम, दूसरे फंदे को हमने पहले बुना, फिर पहले फंदे को बुना और उतार दिया। इसी तरह से फिर जैसे हमने पहले वाली सिलाइयों में बुना है, वहाँ पर जो प्रक्रिया हमने करी थी वही हमको यहाँ अभी करनी है। ये पीछे से इसमें हमने डाला, इसको सीधा बुना, फिर आगे से डाला, इसको सीधा बुना। चार फंदों में हमने ये काम कर लिया। अगले चार फंदों में भी हमको यही काम करना है सेम। तो ये पहले फंदे में सीधा, जो मतलब दूसरा फंदा है पीछे की तरफ से उसमें सीधा, फिर ये पहले वाले में सीधा, ऐसे बैक साइड से पहले दूसरे वाले में सीधा और फिर पहले वाले में सीधा। दो बार हो गया हमारा ये काम। अब हम तीसरी बार थर्ड टाइम करेंगे। दूसरे फंदे को सीधा और फिर पहले फंदे को सीधा, बैक साइड से दूसरे फंदे को सीधा, उतारा नहीं, और पहले वाले फंदे को सीधा और उतार दिया। तो देखिए अभी तक आप देख पा रहे हैं ये हमारा पहला वाला जो एक बॉक्स जैसा स्क्वायर जैसा बन गया है और दूसरा वाला ये बनने वाला है और तीसरे की हमने तैयारी शुरू कर दी है। ये एक, दो और ये तीन। तो अभी हम यहाँ पर हैं। बस साइड्स के फंदों को हम उल्टा बुनेंगे और उल्टी सिलाई जो है हमारी वो पूरी उल्टी बुनी जाएगी। यहाँ तक डिज़ाइन थोड़ा आसान था। अभी इसके बाद जब ये घटाया जाएगा तब थोड़ा सा इसमें फ़र्क हमको काम करना है, वो अभी हम देखेंगे। ग्यारहवीं सिलाई, इसमें साइड के फंदे तो हम उल्टे बुनेंगे जो हमारे बुनाई से अलावा फंदे हैं, और ये जो बुनाई वाले फंदे हैं बीच के बारह फंदे, इनको हमें सीधा बुनना है। ये बीच के फंदों को हम बारह फंदों को 12 stitches को सीधा बुन रहे हैं। अब देखिए इसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये दूसरा वाला जो था ये कंप्लीट हो गया है। साइड के फंदों को उल्टा बुना और उल्टी सिलाई को पूरा उल्टा बुनना है।
अब हम तेरहवीं, थर्टीन्थ रो पर हैं। साइड के जो हमारे फंदे हैं उनको हम उल्टा बुन रहे हैं और जो हमारे बारह फंदे हैं वहाँ पर जाकर अब हमको समझना है। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ये अब हमको दो ये घटाने हैं, तीन खाने की जगह अब ऊपर हमको दो खाने करने हैं, फिर एक करना है। तो अभी तक जो हम कर रहे थे यहाँ पर थोड़ा सा अंतर आएगा, ये वाला खाना हमको बंद करना है, इसलिए आप थोड़ा ध्यान से समझिए। बारह फंदों में 12 stitches में हमें बुनाई करनी है। पहले दूसरा वाला फंदा पीछे से सीधा बुना, उतारा नहीं है, फिर पहला वाला फंदा आगे से सीधा बुना और दोनों को उतार दिया। अब हम अगले दो फंदों में काम करेंगे। तो जो हमारा सेकंड दूसरा फंदा है उसको हम आगे से सीधा बुन रहे हैं, उतारा नहीं अभी। फिर पहले वाले फंदे को सीधा बुना और उतार दिया। इस तरह से चार फंदों में हमने ये काम किया और देखिए ये बॉक्स हमारा अब बंद हो गया है। बस इसी को हमें ध्यान से देखना है, समझना है कि ये कैसे बंद हो रहा है। अब आगे के चार फंदों में हमको इन्हीं जो हमने यहाँ फंदों में काम किया है उसी तरह से हमें करना है, वही दोहराना है। पीछे के सेकंड स्टिच को हमें सीधा बुनना है, फिर फर्स्ट स्टिच को आगे से सीधा बुनना है और फिर आगे हमको दोहराना है अगले दो फंदों में जो सेकंड स्टिच है उसको फ्रंट से आगे की तरफ से सीधा बुना, उतारा नहीं अभी, फिर पहले फंदे को सीधा बुना। बस इस तरह से ये हमारा बॉक्स जो है ये बंद हो रहा है। अगले चार फंदों में हमको यही दोहराना है, पीछे से एक सीधा, आगे से एक सीधा, और अब अगले दो फंदों में सेकंड स्टिच को आगे से सीधा बुना। थोड़ा सा आप ध्यान से करेंगे तो वो आ जाता है, कभी-कभी ऐसे अटकता है। तो ये आगे से एक सीधा हुआ सेकंड वाला, फिर फर्स्ट वाला सीधा बुन दिया, उतार दिया।
इस तरह से अभी हमने बारह फंदों में बुनाई का काम किया।
बस इतना सा हमको ये समझना है कि ये साइड के जो दो दो फंदे हैं अब उनका काम खत्म हो गया। अब बीच के आठ फंदों में, एट stitches में हम आगे काम करेंगे। तो साइड के फंदे हमने उल्टे बुने जैसे हम हमेशा बुन रहे हैं, और फोर्टीन्थ रो चौदहवीं सलाई पूरी उल्टी बुनी जाएगी। तो यहाँ से थोड़ा सा डिज़ाइन में फ़र्क आया, थोड़ा सा अलग ढंग से बनाया है, बस इसी को आपको थोड़ा मन में बिठाना है। बहुत आसान है, आप करेंगे तो एकदम समझ में आ जाए।
फिफ्टींथ, पंद्रहवीं सिलाई पर हम आ गए। अब ये साइड के फंदे हमको उल्टे बुनने हैं और इस बार जो हमारे बुनाई के फंदे हैं वो सिर्फ आठ हैं, एट स्टिचेस में हमको बुनाई करनी है। ये देखिए, ये हम देख पा रहे हैं कि ये हमारे बंद हो गए थे, तो यहाँ पर ये आठ फंदे हैं जिनको हमें सीधा बुनना है। बीच के आठ फंदों को हम सीधा बुन रहे हैं। बुनाई अगर आप एक बार समझ लें फिर उसको बुनना बहुत आसान होता है और थोड़ी सी प्रैक्टिस से जब आप बुनते हैं, ये साइड के फंदों को फिर हम उल्टा बुन रहे हैं तो वो एकदम समझ में आ जाती है, कोई परेशानी की बात नहीं होती है। सोलहवीं सिलाई पूरी उल्टी बुनी जाएगी। ये देखिए, ये जो तीन हैं हमारे, ये अब बंद हो गए हैं। अब हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं, लेकिन इस बार भी हमको ये बंद करने हैं और ये बीच में एक बनाना है। तो इस सिलाई को भी हम थोड़ा ध्यान से देखें, समझें, तो हमारा डिज़ाइन काफ़ी हद तक पूरा हो जाएगा, हमारी समझ में आ जाएगा। तो जो ये फंदे हमारे उल्टे दिख रहे थे, इनको तो हम उल्टा बुन रहे हैं और जो ये आठ फंदे हैं,
इन आठ फंदों में इस बार हमको बुनाई करनी है। बुनाई कुछ उसी तरह से करनी है जैसे पिछली वाली सीधी सिलाई करी थी। पहले पीछे से सेकंड दूसरे फंदे को सीधा बुनना है, फिर आगे से पहले फंदे को सीधा बुनना है और उतार देना है। उसके बाद जो अगले दो फंदे हैं उनमें जो दूसरा फंदा है, सेकंड स्टिच है, उसको आगे से सीधा बुनना है, उतारना नहीं है। और उसके बाद फिर हमको पहले वाले फंदे को आगे से सीधा बुनना है और उतार देना है। फिर से रिपीट करना है इसी को, सेकंड स्टिच को पीछे से सीधा बुना, उतारा नहीं, आगे से फर्स्ट स्टिच को बुना, पहले फंदे को बुना और उतार दिया। फिर अगले दो फंदों में यही दोहराना है, पहले सेकंड वाले दूसरे फंदे को आगे से सीधा बुना, फिर पहले फंदे को आगे से सीधा बुना और उतार दिया।
ये फंदा मेरा गिर गया है, इसको मैं अभी उठा लूँगी। तो देखिए ये, ये हमारा खाना बंद हो गया है। इस तरह से ये हमारा हुआ। आगे के फंदे सारे उल्टे बुने जाएंगे। उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बुनी जाएगी। ये देखिए बुनाई में ना हमें ध्यान रखना पड़ता है। ये हमारा फंदा गिर गया था तो इसको हम यहाँ पर उठाएंगे और ये बुन लेते हैं। ये बुन जाता है। ये ऊन है हमारी।
इस तरह से ये फंदा हमने उठा लिया जो हमारा गिर गया था और हम पूरी सिलाई उल्टी बुन रहे हैं। देख रहे हैं ना आप, अच्छा लग रहा है ना डिज़ाइन। बस थोड़ा सा और है और अभी हमारा डिज़ाइन ये पूरा हो जाएगा। उन्नीसवीं सिलाई पर हम आ गए हैं। अब ये फंदों को हम साइड के फंदों को उल्टा बुन रहे हैं और जो हमारे बीच के चार stitches, four stitches हैं सिर्फ, उनको हमें सीधा बुनना है। ये जो हमने बंद किया है अपना खाना, यहाँ तक हमको उल्टा बुनना है। और ये देखिए, ये बीच के चार फंदे हैं जो ये सीधे दिखाई दे रहे हैं, सिर्फ इन चार four stitches को सीधा बुना। ये हमने पिछली बार बंद किया था, ये हमारा बॉक्स बंद हुआ है और इस बार इनको हमें उल्टा बुनना है। बीसवीं सिलाई पूरी उल्टी बुनी जाएगी। बाईस लाइन का ये डिज़ाइन है, 22 रो repeat pattern है ये। अब देखिए हम यहाँ तक पहुँच गए, सिर्फ इक्कीसवीं सिलाई है। यहाँ पर हमको इसको बंद करना है, इस बॉक्स को बंद करना है। तो सीधी सिलाई हमारी साइड के हम सारे फंदों को उल्टा बुन रहे हैं। अब ये डिज़ाइन वाले चार फंदों पे हम आ गए। तो इस बार हमको पहले स्टार्टिंग में सेकंड फंदे को पीछे से बुनना है और फिर फर्स्ट फंदे को, पहले फंदे को आगे से बुनना है। इससे ये इधर की तरफ जाके बंद होता है। अब यहाँ पर जो दूसरा फंदा है इसको हमें आगे से बुना हमने सेकंड फंदे को, और फिर पहले फंदे को आगे से बुना। तो देखिए ये हमारा जो बंद हो गया, ये बॉक्स जैसा हमारा मुंह इसका बंद हो गया है। साइड के फंदों को हमने उल्टा बुना। बाईसवीं सिलाई, आखिरी सिलाई हम पूरी उल्टी बुनेंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक का बटन दबाएं। अंत तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अंत तक देखा करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा, उससे हमारा उत्साह बढ़ता है और हमें और भी अच्छे वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलती है।
देख रहे हैं ना आप, कितना सुंदर ये डिज़ाइन है और इसको बनाने का तरीका तो आपने देख ही लिया, कितना आसान, एकदम बिगिनर फ्रेंडली, हर कोई इस बुनाई को डाल सकता है। तो आसान बुनाइयों से भी हम सुंदर स्वेटर बना सकते हैं। ये बात हम इस बुनाई को देखकर अच्छे से समझ पाए हैं।
आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप इस बुनाई को अलग-अलग ऐसे भी डालकर यूज़ कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इस तरह से लंबाई में डालकर भी यूज़ कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये बुनाई कैसी लगी। sarada knitting चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मित्रों के साथ शेयर करें। आप सभी के सहयोग से हमारा चैनल अच्छा चल रहा है और हमें भी और अच्छे वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलती है। मिलते हैं फिर।